काम का नजरिया बदलें, खुशियां हमेशा साथ रहेगी। ये motivational story आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं ये motivational story. बात पुरानी है लेकिन है रोचक। एक बार एक मुनि तीर्थ यात्रा पर निकले। रास्ते में एक गांव आया। मुनि बहुत थक चुके थे। उन्होंने गांव में ही एक खेत के नज़दीक बरगद के पेड़ के नीचे शरण ली। वहीं कुछ मजदूर पत्थर से खंभे बना रहे थे। मुनि ने पूछा, यहाँ क्या बन रहा है? एक मजदूर ने कहा, पत्थर काट रहा हूँ। मुनि ने फिर पूछा, वो तो दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ बनेगा क्या? दूसरे मजदूर ने कहा, मालूम नहीं। मुनि आगे चल दिए। उन्हें एक और मजदूर मिला। उन्होंने उससे भी यही पूछा कि यहाँ क्या बनेगा, लेकिन उस मजदूर ने भी निराशा से भरा उत्तर दिया। लेकिन अब जो मजदूर मिला उसने ठीक उत्तर दिया। मुनि ने पूछा तो उसने कहा, मुनिवर, यहाँ मंदिर बनेगा। इस गांव में कोई बड़ा मंदिर नहीं था। गांव के लोगों को बाहर दूसरे गांव में त्योहार मनाने जाना पड़ता था। मैं अपने हुनर से यहाँ मंदिर बना रहा हूँ। जब मैं पत्थरों पर छन्नी चलाता हूँ तो मुझे मंदिर की घंटी की आवाज़ सुनाई देती है। मैं अपने इसी काम में मगन रहता हूँ। मुनि उस मजदूर के इस नज़रिए से इस नज़रिए से अभिभूत हो गए और उसे आशीर्वाद दिया। संक्षेप में कहा जा सकता है कि जीवन आप किस तरह आप किस तरीके से जीते हैं, यह आपका रवैया तय करता है। काम को यदि आनंद के साथ किया जाए तो हमेशा परमानंद की अनुभूति होती है। उस मजदूर को छन्नी की आवाज़ में भी मंदिर की घंटी सुनाई दे रही थी, यानी उसका नजरिया महान था, इसलिए वो इस काम को कर पाया। इसलिए कहते हैं कि खुशी आपके काम में नहीं, काम के प्रति आपके नज़रिए में है। तो यहाँ पर ये कहानी हो जाती है ख़त्म। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना ना भूलो, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब भी कर लें। So thank you for watch this video.